नमस्कार दोस्तों, आज मैं वीडियो को शुरू करूं उससे पहले पाप और पुण्य की एक कहानी सुनाता हूं आपको, मात्र दो मिनट की। एक बार एक ऋषि मुनि जंगल में बैठकर तपस्या कर रहे थे। एक गाय भागती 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 उनके सामने से निकल गई। तो उसके पीछे कुछ कसाई थे या गाय को मारने वाले लोग थे, वो दौड़े दौड़े आए। उन्होंने उस ऋषि मुनि से पूछा, गुरु जी, संत जी, आपने कोई गाय जाते हुए देखा या इधर से भागते हुए देखा? तो उन संत जी ने कहा, हाँ हाँ हाँ, वो गाय इस दिशा में भागी है वहां। वो लोग अपना तलवार चाकू लेके उस दिशा में भागे और गाय का वध कर दिया। ऋषि मुनि अपनी तपस्या में लीन हो गए। उन्होंने गाय को मारना था, उन्होंने मार दिया। अब जब उन संत मुनि की मृत्यु हुई वो, तो उनको पाप का भागीदार माना गया कि आपने ये पाप किया था, इसकी वजह से आपको नरक मिलेगा। तो उन्होंने कहा, मैंने तो सारी जिंदगी सब पुण्य किए, मैंने तो कोई पाप किया ही नहीं। तो उन्होंने कहा कि जब एक गौ हत्या का पाप आपके ऊपर है, क्योंकि जब किसी कसाई ने या किसी बुरे व्यक्ति ने आपसे पूछा था कि गाय किधर गई है, तो आपने सत्य बोलकर उसको बता दिया और उसने उसकी हत्या कर दी। तो उन्होंने कहा, मैंने तो सत्य बोला। तो भगवान ने ये कहा, वो सत्य पाप के बराबर है जो किसी की जान ले ले। और गौ हत्या, ब्राह्मण हत्या या किसी की भी हत्या या किसी भी जानवर की हत्या के बारे में सत्य बोलना, जानकारी देना आपको पाप का भागीदार बनाएगा। तो सत्य भी कई बार आपको पाप के कटघरे में खड़ा कर देता है। तो सत्य भी सोच समझ कर बोले, ऐसा सत्य जो नहीं बोलना चाहिए जिससे किसी की हत्या हो। तो आपको ये कहानी का मतलब पता चला कि हमें सत्य और झूठ दोनों को सोच समझ कर बोलना चाहिए। अगर एक झूठ किसी की हत्या को बचा सकता है तो वो सत्य से बड़ा है। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का।
हम बात करने वाले हैं उन पांच शुभ संकेतों की, उन सच्चे पांच शुभ संकेतों की जो आपकी राशि को मिलने वाले हैं और आपका भाग्य चमकने वाला है। और यकीन मानिए स्वर्ग ही स्वर्ग होगा जून 2023 के महीने में। तो आइए शुभारंभ करते हैं और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की बटन को दबाएं, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी हमें फॉलो करें। हम बात करते हैं वृषभ राशि की। पहला शुभ संकेत आपको प्राप्त होगा सूर्यदेव की कृपा के कारण। सूर्यदेव 15 जून तक लग्न में होंगे, फिर द्वितीय भाव में चले जाएंगे। सूर्यदेव आपको प्रभावशाली व्यक्ति बनाएंगे, चाहे महिला हो आप चाहे पुरुष हो। जनता का सारा ध्यान आपकी तरफ आकर्षित होगा। आप अपने काम से दूसरों को प्रभावित कर पाएंगे। आपकी आज्ञा का पालन हर व्यक्ति करेगा जो भी आपसे जुड़ा हुआ है। आप जोखिम उठाकर भी लाभ प्राप्त करेंगे, डरेंगे नहीं। आप जो ठान लेंगे वो करके रहेंगे। आप दूसरों पर निर्भर नहीं रहेंगे, वही करेंगे जो आपको करना है। आप खुद अकेले अपने बलबूते अपने कामों को पूरा कर लेंगे। विद्या पूरी होगी, पढ़ाई लिखाई बढ़िया होगी, भाग्यवान होंगे, हिम्मत से आप आगे बढ़ेंगे, बड़े लोगों से बातचीत होगी, आजीविका का रास्ता खुलेगा, नए रास्तों से धन प्राप्ति होगी। आप अपनी आंखों देखी बात पर यकीन करेंगे, किसी की कही सुनी बातों पर यकीन नहीं करेंगे। आप पैसा कमाने का हर सरल रास्ता ढूंढ लेंगे दिमाग से। भौतिकवादी दुनिया में आप डूबेंगे। भौतिकवादी दुनिया क्या है, थोड़ा सा पैसा आएगा तो खर्चा होगा, ये भी चाहिए वो भी चाहिए, घर को सजाएंगे, हर क्षेत्र में लड़कर जीतेंगे। सरकारी नौकरी हो या प्राइवेट नौकरी हो, धन प्राप्ति, प्रमोशन, ट्रांसफर के शुभ योग है। प्रॉपर्टी में लाभ है, परिवार का स्तर ऊंचा होगा और माँ का ध्यान रखिएगा, महिलाओं से लड़ना नहीं है। दूसरा शुभ संकेत आपको प्राप्त होगा वृषभ राशि वालों को शुक्रदेव की कृपा के कारण। शुक्रदेव पूरे महीने तृतीय भाव में रहेंगे। आपके पास जुबान कहें या शब्दों की ताकत कहें या शब्दों की माला को ऐसा पिरोकर आप सामने वाले के सामने रखेंगे कि दुनिया जीत लेंगे। मित्रों का साथ होगा, बढ़िया साथ होगा, धन की कोई कमी नहीं होगी, खर्चा करेंगे, शौक पूरे होंगे, परिवार को और तरक्की दिलाएंगे, यात्रा से लाभ होगा, यारी दोस्ती रिश्तेदारी बढ़िया चलेगी, विपरीत लिंग से आकर्षण बढ़ेगा, कला के पुजारी होंगे, टीवी मीडिया सोशल मीडिया में छाए रहेंगे। जल्द ही लोग आप से बात करना शुरू कर देंगे, लोग लोगों से आपकी दीवानगी बढ़ेगी, लोग से अपनापन बढ़ेगा। आप मेहनत करते जाइए, आशावादी विचारों के साथ आगे बढ़िए, दिल भी जीत लेंगे और पैसे को भी जीत लेंगे। अच्छी चीजें पाते चले जाएंगे। जीवन में धन दौलत और नवीनता, यही नई नई खुशियों की कोई कमी नहीं होगी। सब कुछ बढ़िया होगा, शानदार होगा।
तीसरा शुभ संकेत आपको प्राप्त होगा शनिदेव की कृपा से। शनिदेव दसवें घर में बैठे होंगे सत्रह जून तक मार्गी अवस्था में। यह घर स्वयं शनि का घर है और यहाँ पर शनि सबसे बढ़िया पोजीशन में है। षष्ठ नामक पंच महापुरुष योग का निर्माण कर रहे हैं। तो घर बैठे बैठाए आपको शुभ परिणाम मिलेंगे। भागदौड़ कम, बैठकर काम करिए। आप जमीन खरीद सकते हैं, प्रॉपर्टी बना सकते हैं, जमीन खरीदें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। गाड़ी वाड़ी भी ले सकते हैं। जिम्मेदारियों को पूरा करने वाले होंगे। पेशे में आप बड़ी ऊंची सफलता हासिल करेंगे, उच्च स्तर की सफलता। घर पर टिक कर काम करिए, नौकर चाकर का सुख मिलेगा, धन लाभ मिलेगा, नई नौकरी लगेगी। नौकरी और व्यवसाय में आप बढ़िया तरक्की करेंगे। चालाकी अपने काम में लाइए, बेईमानी नहीं, चालाकी अपने काम में लाइए, सफलता उतनी मिलेगी जितनी आप चाहते हैं। चौथा शुभ संकेत आपको प्राप्त होगा बुध देव की कृपा के कारण। बुध देव जो है 24 जून को मिथुन राशि में चले जाएंगे, जो स्वयं की राशि है उनकी, धन भाव में। परिवार में खुशियां ही खुशियां होंगी, बातचीत से हर परेशानी का हल दूर होगा, दिक्कतें कम होंगी अब जीवन में, वाणी में मधुरता होगी, बच्चे पढ़ाई लिखाई बढ़िया करेंगे, प्रेम संबंध बढ़िया रहेंगे, विवाह की बात पक्की हो सकती है, आप खुश मिजाज और मुस्कुराने वाले इंसान नजर आएंगे, बुद्धिमत्ता चालाकी से तरक्की की हर सीढ़ी चढ़ जाएंगे, आपका भविष्य सुंदर होगा, आप वर्तमान में ज्यादा जिएंगे, कल को बनाने की चिंता कम होगी, आप अपनी जरूरतों को पूरा करेंगे। सफलता पाने के लिए आप बार बार अपना रास्ता बदल सकते हैं, हार नहीं मानेंगे, चाहे कितनी बार रास्ता बदलना पड़े। जैसे चींटी चढ़ती है, गिरती है, गिरती है, चढ़ती है, लेकिन मंजिल पा लेती है। सफलता पाने की कोशिशें आपको जरूर सफलता दिलाएंगी। पांचवा शुभ संकेत आपको प्राप्त होगा गुरुदेव की दृष्टि के कारण। चौथे घर पर दृष्टि होगी गुरुदेव की, तो विदेश जाने के मौके प्राप्त होंगे। जब तक आप बढ़िया आचरण अपने परिवार वालों के साथ करते हैं, अपने बड़ों के साथ करते हैं, गुरु के साथ करते हैं, आपका व्यवहार जितना अच्छा, आचरण जितना अच्छा, तोल मोल कर बोलने का गुण आपके अंदर जितना अच्छा, धर्म के प्रति जितनी आस्था होगी, उतनी चैन की नींद सोएंगे, उतनी बड़ी सफलता मिलेगी। धर्म से जुड़कर लाभ ही लाभ मिलेगा, माता पिता की सेवा से लाभ ही लाभ मिलेगा। शेयर मार्केट में समझदारी से आपको बड़ा लाभ प्राप्त होगा, सरकार से धन लाभ होगा, आप कठिन विषयों पर विजय प्राप्त करेंगे। और इस समय में आपके घर में बेटे का जन्म, संतान का जन्म हो सकता है, जिसकी आने से खुशियां और बढ़ जाएंगी। तो ये पांच संकेत सुनने में जितने आसान हैं, उतने ही आसान है आपको सफलता दिलाने में। तो बहुत बढ़िया समय है जून 2023 का, इस मौके का फायदा उठाइए। अब सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हमें सुख क्यों नहीं मिलता है।
हमें सुख क्यों नहीं मिलता है जब हम, अरे ग्रह भी अच्छे हैं वर्तमान में और हम मेहनत भी कर रहे हैं तो भी क्यों नहीं हमें सुख मिलता है? उसका एक बड़ा कारण है, आप आज अच्छे हैं लेकिन आपकी जो, जब आप पैदा हुए थे उस समय के जो सितारे थे वो कमजोर हैं। अगर गाड़ी के आगे वाले टायर जो हैं वो अच्छे हों, पीछे वाले घिसे हुए हों, तो भी गाड़ी ज़्यादा दूर तक अच्छी नहीं चलेगी, धीमे धीमे चलेगी। इसी प्रकार आपकी जो जन्म कुंडली है, जब तक आप इसमें बैठे हुए ग्रहों को मजबूत नहीं करेंगे, अपनी जन्म कुंडली को नहीं दिखाएंगे, तब तक सफलता भी नहीं पाएंगे। क्योंकि आपकी असफलता के पीछे दो बड़े कारण हैं। पहला कारण आपकी खराब कुंडली, यानी उसमें अनेक प्रकार के दोष होना, ग्रहों का वीक होना, सही प्लेसमेंट ना होना, ये सारी चीजें कुंडली में आती। दूसरी, आप बार बार वही गलती कर रहे हैं जो आपको पीछे लेके जा रही है, लेकिन आपको पता ही नहीं है कि आप क्या गलती कर रहे हैं। वो गलती आपकी कुंडली बताएगी, मैं बताऊंगा, एस्ट्रोलॉजर बताएगा, चाहे वो कोई भी हो। तो यकीन मानिए, सफलता पानी है तो आपको हमारे पास आना ही पड़ेगा। मेहनत से अगर सब कुछ मिलता होता तो इंसान गड्ढा खोद खोद के ना अनाज की जगह सोना निकाल लेता। तो गड्ढा खोदने से सफलता नहीं मिलती है, सही जगह पर गड्ढा खोदने से सफलता मिलती है, जहां पे पानी निकले या तेल निकले। बाकी बंजर जमीन में गड्ढा खोदते रहिए, कुछ नहीं निकलेगा, कुछ नहीं निकलेगा। सही जगह पर गड्ढा खोदेंगे तो ही पानी या तेल या कुछ भी निकलेगा। अब आप गड्ढा वही सही जगह पे खोदेगा जिसको पता होगा कि गड्ढा खोदना कहाँ है। तो अगर आपको भी सफलता पानी है तो आपको एस्ट्रोलॉजी की मदद लेनी ही पड़ेगी। आप आज नहीं आएंगे तो कल आएंगे, कल नहीं आएंगे तो चार दिन बाद आएंगे, आएंगे जरूर। इस बात को नोट कर लीजिए। जितनी जल्दी आएंगे उतनी जल्दी सफल होंगे। आप आना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराना चाहते हैं तो दिए गए नंबरों पर संपर्क करें या किसी से भी अपनी कुंडली की जांच कराएं, लेकिन कराएं, क्योंकि सफलता पाने का यही एकमात्र सरल रास्ता है। बाकी आपने तो अपनी मेहनत खूब कर ही ली होगी। अगर सफलता आपकी मेहनत से आपको मिलनी होती तो मिल चुकी होती। नमस्कार। ज्योतिष वो परम ज्ञान है जिसके माध्यम से आप अपने आज और कल को जान सकते हैं। ज्योतिष को लिखने वाले, बनाने वाले ईश्वर हैं और ईश्वर कभी भी गलती नहीं करते हैं, ये आपको भी पता है। तो अगर आपके जीवन में कुछ गलत हो रहा है, आपके जीवन में कुछ भी सही नहीं है, आप किसी भी परेशानी से परेशान हैं, वो परेशानी छोटी सी हो सकती है, वो बड़ी सी हो सकती है, तो उस समस्या का हल आपकी इस जन्म कुंडली में लिखा है।
कि इस परेशानी से कैसे आपको मुक्ति मिलेगी। तो आप भी अगर अपनी किसी भी परेशानी से मुक्ति पाना चाहते हैं, चाहे आप महिला हैं चाहे आप पुरुष हैं, तो ये जन्म कुंडली आपकी मदद कर सकती है 110%। तो इस जन्म कुंडली को मंगवाइए, ऑर्डर करिए और अपनी समस्या का समाधान इस जन्म कुंडली के पन्नों में पाइए, चाहे वो समस्या कोई सी भी क्यों नहीं हो। तो मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन आपसे वादा करता हूं, आपकी समस्याओं का हल इस जन्म पत्री में छुपा हुआ है। पढ़िए और जानिए कि आपको आपकी परेशानियों से मुक्ति कब और कैसे मिलेगी। अभी ऑर्डर करें। नमस्कार।